Hello friends, this is doctor Sunil. तो ये है हमारे RCT series का सेकंड video. इसके अंदर मैं बिल्कुल ही सी सिंपल चीज़ शेयर करने वाला हूँ कि RCT क्या होती है, इसके स्टेप्स क्या होते हैं और इसमें कौन से मटेरियल यूज़ करते हैं। अगर आपको ये सारी नॉलेज पहले से ही है तो आप इस video को स्किप कर दीजिए, नेक्स्ट video आपके काम का होने वाला है। तो RCT क्या होती है, सिंपल वर्ड्स में अगर मैं क्लिनिकल लैंग्वेज में बताऊं, क्योंकि सारी बातें यहाँ पे मैं क्लिनिकल ही करने वाला हूँ, क्योंकि थ्योरेटिकल आप ऑलरेडी जानते हैं और पढ़ चुके हैं। तो root canal का सिंपल मीनिंग ये है कि हमें पल्प को निकालना है क्योंकि वो इन्फेक्टेड हो चुका है और उसकी जगह पर एक बायो कंपैटिबल मटेरियल को भरना है और पल्प और टूथ को सील कर देना है। तो सिंपल वर्ड्स में यही root canal होती है। अब इसके स्टेप्स क्या-क्या होते हैं, बुक्स के अंदर स्टेप्स जो है वो अलग दे रखे हैं, मैं जो आपको स्टेप्स बताने वाला हूँ वो थोड़े अलग हैं। आ, इसके स्टेप्स होते हैं, सबसे पहले caries excavation and access opening. इसके अंदर हम स्केलिंग भी करते हैं, वो जब मैं इस पार्ट को एक्सप्लेन करूँगा नेक्स्ट video में तब मैं आपको बताऊँगा कि क्या करते हैं। Then pre endo buildup, canal location, working length determination, biomechanical preparation, irrigation, master cone confirmation, obturation, post endo restoration and high point reduction and last and final is prosthesis. तो ये सारे स्टेप्स होते हैं और इन्हीं स्टेप्स को मैं आने वाले video के अंदर एक्सप्लेन करूँगा। अब यहाँ पर मैं मेन पार्ट पर आता हूँ कि कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो root canal के टाइम पे मैं यूज़ करता हूँ और मोस्टली लोग यूज़ करते हैं। आ, सबसे पहले बात करता हूँ बर की। आ, जो तीन बर्स हैं जो मैं यूज़ करता हूँ वो होते हैं S F forty one, S F S forty one और बी आर फोर्टी वन। क्या यूज़ है वो मैं आपको आगे बताऊँगा। अब मेन जो हमारा पार्ट आता है वो होता है file system का। File system हमारे पास अलग-अलग होते हैं। मैं एक file system आपको समझाऊंगा, बाकी सब अप, आपको अपने आप समझ में आ जाएंगे। जैसे के फाइल है, के फाइल 21, 25, 31 इन तीनों लेंथ के अंदर आती है। यहाँ पर लेंथ तीनों की अलग-अलग है, ठीक है। अब इनके डायमीटर के अकॉर्डिंग भी ये अलग आती है। जैसे 21 एम एम के अंदर ही मेरे पास अलग-अलग डायमीटर की फाइल्स आएंगी, जैसे 10 number, 15 number, 20 number, 25 number, 30 number. अब इनका जो डायमीटर है वो कैसे आया, टेन नंबर की फ़ाइल का डायमीटर का क्या मतलब है, इसके लिए मैं ऑलरेडी एक सेपरेट video बना चुका हूँ, आप जाकर देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।
तो के फाइल के अंदर जो होता है, जैसे लेंथ की हमने बात करी कि 21, 25, 31, ये तीन लेंथ में आ गई। अब 21 एम एम के अंदर भी 10, 15, 20 और 25, 30 आएंगी। और 25 लेंथ के अंदर भी 10, 15, 20, 25, 30 आएंगे और 31 के अंदर भी ऐसे ही सो ऑन आ जाएंगी। ये डिपेंड करता है कि हमारा टूथ कितना लंबा है, उसके अकॉर्डिंग हम वो file system यूज़ करते हैं। जैसे 21 एम एम की लेंथ है तो हम जितना जितनी भी फाइल्स यूज़ करेंगे वो अप्रॉक्स 21 एम एम के अंदर की होंगी। अगर 21 एम एम से बड़ा टूथ है तो हम 25 एम एम की file system को यूज़ करते हैं। उसके अलावा हर नंबर की फ़ाइल के लिए एक अलग कलर कोडिंग दिया गया है। जैसे कि अगर सिक्स नंबर की फ़ाइल हम देखते हैं तो वो पिंक कलर की होती है, एट नंबर की फ़ाइल होती है वो ग्रे कलर की होती है, टेन नंबर की फ़ाइल पर्पल रंग कलर की होती है, देन उसके बाद fifteen white, yellow, then red, then blue, then green and black. तो ऐसे करके इनकी कलर कोडिंग के अकॉर्डिंग इनके नंबर सेट कर दिए गए हैं। तो जैसे जैसे आप इन फाइल्स को यूज़ करते जाएंगे आपको उनके कलर्स याद होते जाएंगे। ऐसा कोई रटने वाली चीज़ तो है नहीं कि आप रटो बैठ के उनके कलर्स को, बट वो चीज़ अपने आप जब आप यूज़ करते हो तब आपको याद हो जाती है। ऐसे ही जैसे के फाइल्स की मैंने बात करी, वैसे ही एच फाइल्स होती है। एच फाइल्स का मोस्टली यूज़ मैं तब करता हूँ जब मुझे री RCT करनी होती है, जब मुझे गट्टा पर्चा कोन्स को रिमूव करना होता है। सी फाइल्स का यूज़ होता है कैल्सिफाइड कैनाल्स के अंदर। एंड then you files होती है जो स्केलर्स के साथ यूज़ की जाती है, उनको अल्ट्रासोनिक फाइल्स बोलते हैं। ये एडवांस RCT के अंदर यूज़ की जाती है। तो अभी हम बेसिक पर ही चल रहे हैं, तो you files के बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा। उसके बाद आती है Protaper फाइल्स, जो कि काफ़ी अच्छा सिस्टम है फाइल्स का, एंड then rotary. तो अभी हमारी सारी चीज़ें इन्हीं के ऊपर चलेंगी, जो भी हम आगे डिस्कस करेंगे उसमें मैं आपको तीनों सिस्टम बताऊंगा कि तीनों सिस्टम आप कैसे यूज़ कर सकते हो root canal के टाइम पे, यानी कि hand filing, then उसके बाद Protaper filing, then rotary filing, तीनों से आपको root canal आ जाएगी। उसके बाद हमारा इरिगेशन का सिस्टम आता है। इरिगेशन के अंदर हम चार टाइप के इरिगेंट यूज़ करते हैं। सबसे पहले आता है seventeen percent E D T A, then उसके बाद क्लोरहेक्सिडीन, सोडियम हाइपोक्लोराइड जो थ्री परसेंट टू फाइव परसेंट के बीच में हो सकता है, और सलाइन। के अलावा जो root canal के अंदर यूज़ आती है चीज़ें वो इंट्रा कैनाल मेडिकामेंट भी आप यूज़ कर सकते हो आप, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसके अलावा जो अदर मटेरियल्स में आता है वो होता है मेटापेक्स, फॉर्मोक्रिसॉल, और ऑब्चुरेशन मटेरियल के अंदर हम यूज़ करते हैं गट्टा पर्चा कोन्स, सीलर्स। सीलर आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, Z O E, A H plus, काफ़ी सारे सीलर्स आते हैं। जब हम ऑब्चुरेशन के अंदर बात करेंगे इन सारे सीलर्स को मैं आपको डिफ़ाइन कर दूंगा कि इसके अलावा पेस्ट कैरियर आप यूज़ कर सकते हो, लेंचुलो स्पायरल जिसे बोलते हैं, ये भी root canal के टाइम पे यूज़ होता है। तो ये सारे जो थे ये मटेरियल्स हैं जो मोस्टली root canal के टाइम पे यूज़ होते हैं। इसके अलावा और भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, आने वाले वीडियोस में जैसे जैसे स्टेप्स आते जाएंगे वो मटेरियल्स का यूज़ मैं आपको बताता जाऊंगा। नेक्स्ट video में मैं बात करने वाला हूँ केरीज एक्सकेवेशन के बारे में और कि कौन से टूथ में कितनी कैनाल्स और कितनी रूट्स आपको मिलती हैं, कितना परसेंट चांस होता है कि आपको कितनी कैनाल्स मिल सकती है। तो इन सभी के बारे में हम अपने नेक्स्ट video में बात करेंगे। So this is doctor Sunil signing off.